हाँ औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अभी हम जो है फायर को स्टार्ट करने लगे हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे definition of fire. What is fire? It can be defined as it is a chemical reaction of fuel, oxygen and source of ignition heat. बेटा ये ट्राइएंगल है, ये ट्राइएंगल और इस ट्राइएंगल का केमिकल रिएक्शन होता है, जिस केमिकल रिएक्शन में ऑक्सीजन, हीट और फ्यूल है। ये तीन चीजें मिलकर आग बनाती हैं। इन ये तीन चीजें जब भी आपस में केमिकल रिएक्शन करती हैं, ये तीन चीजें जब भी मिलेंगी आग बन जाएगी, आग लग जाएगी, फायर हो जाएगी। और अगर इनमें से तीनों में से एक भी आप निकाल दो तो आग नहीं लगेगी। एक भी इन तीनों में से आप एक भी निकाल दो तो आग नहीं लगेगी जनाब। तो अब देखें यहाँ पे हमारे पास ऑक्सीजन एवरी टाइम अवेलेबल है, जहाँ आप मौजूद हैं वहाँ ऑक्सीजन अवेलेबल है। तो मेरा सवाल है आप लोगों से, क्या फ्यूल मौजूद है जहाँ अभी आप रूम में मौजूद हैं? मालूक फिदा, जहाँ आप मौजूद हैं क्या वहाँ पे फ्यूल भी मौजूद है?
नहीं नहीं फ्यूल नहीं है सर यहाँ पे मैं थोड़ा साइड पे हूँ। <laughs> तो
फहीम, फहीम आप बताएं मुझे, जहाँ आप मौजूद हैं क्या वहाँ पे फ्यूल मौजूद है?
जी सर, मैं रूम में बैठा हूँ, वहाँ पे फ्यूज मौजूद है क्योंकि मेरे पास फ्रिज भी पड़ा हुआ है और यहाँ पे एक बेड है और मैंने तकिया भी रखा हुआ है और मेरे रूम में कपड़े भी अलमारी में मौजूद हैं।
जबरदस्त जबरदस्त, very good very good very good. अच्छा फहीम देखें बेटा, मालूक फिदा, रिजवान, फहीम बेटा देखें, फहीम ने बहुत अच्छा जवाब दिया कि फहीम ने बताया कि जी मेरे पास फ्यूल मौजूद है। बेटा तमाम जलने वाली चीजें फ्यूल हैं, ऐसी तमाम चीजें जिनको आग लग सकती है वो फ्यूल है। आपके कपड़े हैं, आप खुद हो, आप जिस चारपाई पे बैठे हो, जिस चेयर पे बैठे हो, जिस रूम में हो, उस रूम में बहुत सारा कंबस्टिबल मटेरियल है जिसको आग लग सकती है। वहाँ क्लॉथ होंगे, वहाँ पेपर हो सकते हैं, वहाँ टिश्यू पेपर हो सकता है, वहाँ कागज हो सकता है, वहाँ गत्ता हो सकता है, वहाँ लकड़ी हो सकती है। ये तमाम चीजें बेटा जलने वाली हैं और ये फ्यूल कहलाती है।
बिल्कुल।
मालूक आप समझ आइए बेटा आपको?
जी जी सर बिल्कुल समझ आ गई अभी।
ये तमाम चीजें फ्यूल हैं बेटा। तो अब देखें हमारे पास ऑक्सीजन भी मौजूद है, हमारे पास फ्यूल भी मौजूद है।
बिल्कुल जबरदस्त सही समझ आ गया सर।
हाँ जी, अब हमारे पास हीट नहीं है।
क्लियर हो गया।
जब हम हीट को कनेक्ट करेंगे फ्यूल के साथ, ऑक्सीजन तो वैसे भी है, हीट को फ्यूल के साथ कनेक्ट करेंगे आग लग जाएगी।
बिल्कुल।
आप घर का चूल्हा जलाते हो, जैसे ही आप अपने घर का चूल्हा वो करोगे, गैस ओपन करके, गैस ओपन कर दो तो आग नहीं लगेगी जब तक उसके अंदर हीट कनेक्ट ना करो। हीट कनेक्ट करोगे आग लग जाए। आप एक कागज़ उठा लो, एक गत्ता उठा लो, उसको जो है हीट कनेक्ट करो, सोर्स ऑफ इग्निशन कनेक्ट करो, आग लग जाए। मालूक मालूक बेटा अपनी माइक ऑफ ऑफ कर दो ना, फिर मैं बोल सकूँगा सही।
बिल्कुल सही बात है सर।
अच्छा जी बेटा, इसमें अगर किसी का कोई क्वेश्चन हो तो कर सकते हैं आप लोग, वरना ये चीज यहाँ पे ख़त्म हो रही है, इससे आगे फिर मैं चलने लगा हूँ। चलें आगे है जी causes of fire. Fire की वजूहा जो है आ, कौन सी वज, आ, वजह है जिसकी बिना पे फायर लग सकती है, वो कौन कौन सी रीजंस हैं जिससे आग लग सकती है? तो वो जनाब रीजन जो है हॉट वर्क है, open flame hot work, welding, cutting, grinding है, केमिकल रिएक्शन है। देखा आपने हीट फ्यूल और ऑक्सीजन का जो है ना केमिकल रिएक्शन हुआ है, आग लग जाती है। इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, शॉर्ट सर्किट होता है, छोटा सा शॉर्ट सर्किट होता है, वो आग बढ़ती हुई बहुत बड़ी हो जाती है। या जो है ना डेलिबरेट इग्निशन है, जानबूझकर आग लगाना। जानबूझकर आग आप कैसे लगाते हैं? आप अपने घरों में जानबूझकर आग लगा लेते हैं। आपको पता है कि जब आप जो है ना वो करते हैं, चूल्हा जलाते हैं और फिर उसको तीली लगा देते हैं माचिस से, तो वो जानबूझ के आग लगाते हैं। स्मोकिंग से आप जनाब गंदम का मौसम है, स्मोक करते करते आप अपना स्मोक फेंक के चले गए तो किसी के गंदम को आग लग जाती है। Unsafe use and storage of flammable liquid and gases है, कुकिंग अप्लायंस है, मैकेनिकल हीट है, ये तमाम चीज़ें काजेज ऑफ फायर में आती हैं। ठीक है, आज हमने पढ़ा what is fire and causes of fire. तो कल इंशाल्लाह हम अपने टॉपिक को दोबारा स्टार्ट करेंगे, इसी से आगे चलेंगे और आगे हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ फायर है, फायर एक्सटिंग्विशर है, इसको कैसे आग को बुझाते हैं, आग के कितने टाइप्स हैं, फायर एक्सटिंग्विशर के कितने टाइप्स हैं, आग को बुझाना कैसे है हमने, वो तमाम चीज़ें कल इंशाल्लाह हम सीखेंगे। ये जितनी चीज़ें अभी हमने पढ़ी हैं, जो फायर है, कॉजेज ऑफ फायर है, या fire watcher है, या responsibilities of fire watcher है, ये बेटा आज आप लोगों ने याद करना है, पढ़ना है। उसके बाद जो है ना हम इंशाल्लाह कल आगे चलेंगे। ये अच्छी तरह याद करके मुझे बताना है, और आप लोगों का कोई सवाल हो तो आप मुझे बता सकते हैं।